हाय दोस्तों, मेरा नाम है आदित्य राज और आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो के अंदर। दोस्तों, जितने भी लोग यहाँ पे यूट्यूबर्स हैं उन लोगों को तो अच्छी तरीके से पता है जो हमारे चैनल के ऊपर जो warning strike आता था वो दोस्तों हमारे चैनल के ऊपर परमानेंटली ही रहता था। लेकिन यूट्यूब का आ चुका है एक नया update जहाँ पे दोस्तों आपका जो warning strike है वो यहाँ पे हट जाएगा। अब दोस्तों मैंने जस्ट अभी अभी इसको ट्राई किया है और यहाँ पे मैं आपको लाइव दिखाऊंगा भी। और चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं अपना मोबाइल फ़ोन लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपना जो रिकॉर्डिंग है उसको मैं चालू कर देता हूँ, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैं लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं करता हूँ, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे मेरा जो लैपटॉप है दोस्तों वो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा। तो सबसे पहले जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, आपको यहाँ पे मेरे चैनल के ऊपर एक warning strike आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, क्योंकि हर एक जो नया यूट्यूबर होता है दोस्तों कभी ना कभी एक बार गलती कर देता है, जिसकी वजह से उसके चैनल के ऊपर warning strike आ जाता है जो कि परमानेंटली रहने लगता है, ठीक है। लेकिन यूट्यूब के नए update के अंदर यहाँ पे आप इसको हटा सकते हो, मैंने हटा भी दिया है। तो आखिर यहाँ पे शो क्यों कर रहा है, आपका सवाल ये होगा। अब दोस्तों ये कुछ दिन बाद हटेगा, अब कैसे हटेगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे मेरे अर्निंग्स को मत देखो क्योंकि अर्निंग को मैंने एडिट कर दिया है, क्योंकि दोस्तों मैं एक वेब डेवलपर हूँ तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एडिट करके चेंज कर दिया, ठीक है। तो आते हैं दोस्तों यहाँ पे हम अपने मुद्दे पे, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों इसके ऊपर मैं यहाँ पे एक बार क्लिक करता हूँ और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो वीडियो को मैंने यहाँ पे रिमूव कर दिया था। और दोस्तों ये जो स्ट्राइक है ये मुझे आया था चार नवंबर दो हज़ार बीस को, यानी कि दोस्तों यहाँ पे मेरे को तीन साल हो गए ये warning strike को आ गए, ठीक है। लेकिन दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो इसके बगल में लिखा है एक्सपायर्स 23 जनवरी, ठीक है। अब दोस्तों ये मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये मैंने बिल्कुल भी एडिट नहीं किया है, ये हंड्रेड परसेंट रियल है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आई के बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा है you have completed the policy training, if you violate this policy again you will get a strike, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो एक्शंस के अंदर यहाँ पे शो कर रहा है ट्रेनिंग कंप्लीटेड 25 अक्टूबर 2023, ठीक है। दोस्तों आज का डेट यहाँ पे आप देख सकते हो 25 अक्टूबर, जस्ट मैंने अभी अभी अपना जो ट्रेनिंग है उसको मैंने कंप्लीट किया है। और ये जो स्ट्राइक है दोस्तों 23 जनवरी 2023 को यहाँ पे खत्म हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे warning strike नहीं शो करेगा, मेरा चैनल बिल्कुल भी नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों ये चीज़ आप कैसे कर सकते हो, आप अपने चैनल के ऊपर अब ये जो warning strike है इसको आप रिमूव कैसे कर सकते हो। दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा कि यूट्यूब दोस्तों कभी-कभी यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन भेजता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो दोस्तों यहाँ पे आपको एक्टिव कम्युनिटी गाइडलाइंस ट्रेनिंग आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको टेक एक्शन का आपको एक बटन देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी दोस्तों ये देखने को नहीं मिल रहा क्योंकि मैंने ऑलरेडी इस चीज़ को मैंने कंप्लीट कर दिया, ठीक है। आप चाहो तो दोस्तों इस warning strike के ऊपर भी क्लिक करके वहाँ पर अगर आपको टेक एक्शन का बटन आ रहा है दोस्तों आप वहाँ से कर सकते हो, वरना अगर आपको नहीं आ रहा है दोस्तों इसका मतलब यूट्यूब धीरे धीरे करके इस चीज़ को रोल आउट कर रहा है, तो कुछ दिन बाद दोस्तों आप तक भी ये जो नोटिफिकेशन है यहाँ पे आपको शो करने लगेगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको एरोस भी दिए जाएंगे ताकि आप दो तीन नोटिफिकेशन अगर आपके पास आया है दोस्तों यहाँ पे आप चेंज करके देख सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आखिर इसको अच्छी तरीके से कैसे रिमूव करना है वो मैं आपको एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ, क्योंकि मैंने उस उस समय पे दोस्तों यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो नहीं किया, लेकिन मैं आपको बताया तो, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको लिखा हुआ आएगा टेक एक्शन, ठीक है। यहाँ पे आपको टेक एक्शन का बटन आएगा और यहाँ पे लिखा हुआ होगा active community guideline strike training, ठीक है। दोस्तों उसके बाद आपको टेक एक्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे टेक एक्शन के ऊपर क्लिक करोगे, वहाँ पर दोस्तों आपके कम्युनिटी गाइडलाइंस के बारे में दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ एग्जाम्पल्स देगा कि अगर किसी लोग ने इस तरह का वीडियो अपलोड किया है तो क्या वो सही है, क्या वो गलत है। दोस्तों कुछ इस तरह से आपको मल्टीपल आंसर्स वहाँ पे शो किए जाएंगे। दोस्तों जो भी आंसर यहाँ पे सही रहेगा, यूट्यूब गाइडलाइंस के खिलाफ नहीं रहेगा दोस्तों, उसको आपको सही टिक कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आपको सात सवाल पूछे जाएंगे और दोस्तों डरना मत, क्योंकि अगर आप एक बार गलत कर देते हो तो वहाँ पे आपको अंडो यानी कि बैक करने का भी ऑप्शन है, तो दोस्तों आप बैक कर सकते हो। और सबको सही टिक करने के बाद दोस्तों आपको भी कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन जो है ये आपको देखने को मिल जाएगा कि एक्सपायर्स और इतने दिन बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ दिन बाद यहाँ पे एक एक दो महीना तीन महीना लगता है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली एक्सपायर हो जाएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं अपना जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है इसको मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ। दोस्तों कुछ इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, अपना कम्युनिटी गाइडलाइन या फिर warning strike जो आता है उसको हटवा सकते हो। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा कि दोस्तों जिस पॉलिसी के वजह से आपका ये कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक लगा था या फिर जो भी warning strike लगा था दोस्तों, उसको अगर आप फिर से करोगे दोस्तों आपको दोबारा वार्निंग नहीं आएगा, आपको डायरेक्टली स्ट्राइक दे दिया जाएगा, ठीक है। मतलब एक स्ट्राइक आपके चैनल के ऊपर पड़ जाएगा। लेकिन warning strike आपको तब आएगा जब दोस्तों आप कोई पॉलिसी के बारे में नहीं जानते थे पहले। जैसे कि दोस्तों इस पॉलिसी के बारे में आपको यूट्यूब ने अब बता दिया है, समझा दिया है कि इस पॉलिसी में ये होता है, ठीक है। दोस्तों इस पॉलिसी को आप अगर आप दोबारा वायलेट करोगे तो दोस्तों डायरेक्टली आपको स्ट्राइक मिलेगा। लेकिन अगर आपने कुछ, कुछ कोई ऐसे पॉलिसी को वायलेट किया है जो कि आपने कभी पहले नहीं किया है दोस्तों उस समय पे यहाँ पे वार्निंग आएगा और दोबारा से दोस्तों आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों सेम यही प्रोसेस कंटिन्यू होगा। दोस्तों अगर आप यूट्यूब के रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस को देखना चाहते हो, अगर आपको कोई भी डाउट है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर से पूछ लेना और मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।